अब ये सरकार जो एक तरह से अदृश्य हो गई, गायब हो गई, अब ये रिमोट से चलेगी, पंछी उड़ेंगे, अपनी अपनी डाल पर जा बैठेंगे। जो भयक्रांत आज है सरकार, वो उसी कारण से है और ये भय कभी समाप्त नहीं होगा। शीशे के महल में बैठकर आपस के झगड़े में जहां एक ही पार्टी के लोग लड़ रहे हों, वहां पत्थर नहीं फेंका करते। हम समय देख रहे हैं, समय की धार देख रहे हैं और राजस्थान की असहाय जनता को देख रहे हैं, समस्याओं से भागती हुई सरकार को देख रहे हैं। हम अपने पत्ते नहीं खोलेंगे, सरकार अल्पमत में है, समय आने पर सारी बात खुल जाएगी। और वसुंधरा जी मौका पड़ने पर जब भी जरूरत होगी निश्चित तौर पर हमारी अगुवाई करते हुए आपके साम-, सामने आ जाएंगे, वैसी कोई बात नहीं है।
मरुधरा की धरा में जो सत्ता का महासंग्राम है वो अब परवान पर है। अभी तक बाड़े में विधायक जयपुर में बंद थे, लेकिन अब उन्हें जैसलमेर शिफ्ट कर दिया गया है। लिहाजा जो सियासी चहलकदमी वो लगातार बढ़ती जा रही है और इस पूरे मामले पर हमसे खास बातचीत करने के लिए उपनेता प्रतिपक्ष हमारे साथ जुड़े हुए हैं। राठौड़ साहब, जिस प्रकार से अभी जयपुर में विधायक थे बाड़े में, लेकिन अब उन्हें जैसलमेर शिफ्ट कर दिया गया है, क्या इसके पीछे का कारण मानते हैं?
मैं धन्यवाद और बधाई देना चाहूँगा राज्य के मुख्यमंत्री अशोक जी गहलोत को कि उन्होंने जैसलमेर को, जो पहले पर्यटकों की दृष्टि से वैसे ही बड़ा पसंदीदा शहर था, अब पॉलिटिकल टूरिज्म के नाम पर देश के नक्शे पर लाके छोड़ दिया। एक नया अध्याय जुड़ गया। आज सोलहवां दिन है और विधानसभा लगभग पंद्रह दिन दूर है, यानी एक महीना, पूरा महीना इस महीने के अंदर पूरी सरकार पांच सितारा सात सितारा होटल में कैद। राज्यसभा के चुनाव हमेशा होते रहे हैं। एक दिन दो दिन पहले अपने अपने विधायकों को राजनीतिक दल बुलाकर उन्हें वोट किस प्रकार दे, इस प्रकार की ट्रेनिंग देते रहे हैं, परंतु दस दस बारह बारह दिन उसमें भी। अब मैं समझता हूं, जैसा मैं मेरा अनुभव है, अब ये सरकार जो एक तरह से अदृश्य हो गई, गायब हो गई, अब ये रिमोट से चलेगी, पांच सितारा होटल से चलेगी, क्योंकि पांच सितारा होटल से जब भी सरकार निकलेगी, मैंने पहले भी कई बार कहा, पंछी उड़ेंगे, अपनी अपनी डाल पर जा बैठेंगे, और उस समय इस भय से जो इस जो भयक्रांत आज है सरकार, वो उसी कारण से है और ये भय कभी समाप्त नहीं होगा। अब अल्लाह मालिक है इस राजस्थान की बदनसीब लोगों का।
सर, मुख्यमंत्री गहलोत बार बार ये बयान देते हैं कि अब जो विधायकों को जो ऑफर था वो अनलिमिटेड कर दिया गया है, अब उसकी कोई सीमा नहीं है, विधायक को मुंह मांगी रकम दी जाएगी और साथ ही साथ वो बीजेपी से ही डरे हुए हैं कि बीजेपी तोड़फोड़ करने लगेगी।
वाह, क्या मुकाबला मुख्यमंत्री जी का। मैं समझता हूं कि इस ओहदे पर बैठकर बिना तथ्यों का, बिना आधार पर एक राजनीतिक दल पर तोहमत लगा देना और उसके साथ ही सारे विधायक 200 के 200 विधायक को की मंडी सजा देना और कह देना कि तुम्हारे दाम लगे हुए हैं, सबसे जो, जो बड़े सो पावे। मैं समझता हूँ इस प्रकार का वातावरण अंतर्द्वंद है कांग्रेस का। बदनाम हो रहा है वो विधायक जो ईमानदारी से लोगों की सेवा करना चाहता है। इससे बड़ा दुर्भाग्य इस विधानसभा के विधायकों का कोई हो नहीं सकता।
मुख्यमंत्री गहलोत का यह भी कहना है कि जो पायलट कैंप के जो विधायक हैं उन्हें बीजेपी ने कैद कर रखा है, कई आना भी चाहते हैं लेकिन भाजपा उन्हें आने नहीं दे रही है।
मैं समझता हूं कि सबसे पहले अगर ये आरोप लगाते हैं तो अपना बाड़ा जरा खोल के तो देखो। अरे जन्माष्टमी पर तो उनको कृष्ण भगवान के दर्शन करने भेज दो, अपने बहन से कलाई पर राखी बंधवाने तक तो भेज दो, फिर देखो नजारा। मैं समझता हूं शीशे के महल में बैठकर आपस के झगड़े में जहां एक ही पार्टी के लोग लड़ रहे हों वहां पत्थर नहीं फेंका करते। ये कहावत बिल्कुल सही सिद्ध हो रही है।
राठौड़ साहब, अविश्वास प्रस्ताव क्या भारतीय जनता पार्टी लाने पर विचार करी? भारतीय जनता पार्टी की क्या रणनीति है?
<clears throat> हम समय देख रहे हैं, समय की धार देख रहे हैं और राजस्थान की असहाय जनता को देख रहे हैं, समस्याओं से भागती हुई सरकार को देख रहे हैं। हम अपने पत्ते नहीं खोलेंगे, अपने नेतृत्व से बात करके जो भी कुछ करना होगा निश्चित तौर पर करेंगे।
पायलट कैंप के जो विधायक हैं उन्होंने इस बात का इस बात की मांग उठाई है कि उनको खतरा है यहाँ आने पे, तो क्या क्या लगता है आपको किस चीज़ से वो डर रहे हैं?
देखिए, जिस प्रकार एजेंसीज का बेजा इस्तेमाल हो रहा है, चुने हुए विधायकों पर मुकदमे दर मुकदमे हो रहे हैं, गंभीर अपराधों अपराधियों को पकड़ने वाली पुलिस, एसओजी विधायकों की तलाश में दर दर भटक रही है। इससे उनका भयभीत होना वाजिब सी बात है, परंतु चुने हुए विधायकों को अपने राजनीतिक मकसद के साथ अगर गिरफ्तार किया तो उसके परिणाम भुगतने पड़ेंगे और वो परिणाम इस सरकार को डुबो के छोड़ेंगे।
सर, एक जो अहम सवाल है वो ये है कि बार बार बीजेपी कह रही कि सरकार अल्पमत में है, नंबर गेम में पीछे है। अब मौजूदा यदि परिदृश्य की बात की जाए तो मौजूदा समय में क्या लग रहा है आप लोगों को?
देखिए, हमने कई बार कहा अगर बहुमत है तो फिर ये बाड़ाबंदी क्यों? आज भारतीय जनता पार्टी के विधायक तो अपने अपने घरों में बैठे हैं, अपने विधानसभा में बैठे हैं। बाड़ाबंदी है तो कांग्रेस की है, झगड़ा है तो कांग्रेस का है, टूटन है तो कांग्रेस में है, घर तो उन्हीं का टूटा है, हम हमारी तरफ क्यों देख रहे हैं? और निश्चित तौर पर अगर घर बिल्कुल मजबूत हो, किलाबंदी हो, तो फिर इस प्रकार की बाड़ाबंदी की आवश्यकता नहीं होती। आ, सरकार अल्पमत में है, समय आने पर सारी बात खुल जाएगी।
सर, बसपा विधायकों का जो प्रकरण हाई कोर्ट में चल रहा है, क्या लगता है ये प्रकरण क्या कहीं ना कहीं गहलोत सरकार के लिए एक बड़ा टर्निंग पॉइंट साबित होगा, उनके लिए कहीं ना कहीं मुश्किलें बढ़ा सकता है?
लेकिन न्यायालय क्या निर्णय दे इस पर किसी प्रकार की बात और टीका टिप्पणी कहनी उचित नहीं, परंतु प्राइमा फेसी निश्चित तौर पर जिस प्रकार संविधान की टेंथ शेड्यूल की धज्जियां उड़ाई गई है और जिस प्रकार उनका विलय आईएनसी विधानसभा के नाम से नया दल जो कहीं देखने पर नहीं मिल रहा, आज कई बातें अनुत्तरित बातें फिजा में तैर रही है, निर्णय माननीय उच्च न्यायालय उच्चतम न्यायालय करेंगे।
लेकिन गहलोत साहब का कहना है कि भारतीय जनता पार्टी इस तरह कई राज्यों में करती रही है, लेकिन उसे अपने काम जो कृत्य हैं वो दिखाई नहीं देते।
अब तो इस आ, अब भारतीय जनता पार्टी के पाले में गेंद नहीं है, अब तो निर्णय न्यायपालिका के पास है और उस पर टीका टिप्पणी अशोक जी गहलोत नहीं करे तो बेहतर है।
सर, मेरा अंतिम प्रश्न ये था कि जिस प्रकार से स्पीकर डॉक्टर सीपी जोशी का एक वीडियो वायरल होता है, उस वीडियो को आपने भी देखा होगा, सुना होगा, क्या कहेंगे उस पूरे वीडियो पर?
देखिए, मैं समझता हूँ सीपी जोशी साहब अंतरंग बातें जो कर रहे थे उन बातों को इस प्रकार वायरल करना बड़ा गुनाह है और ये बातें किस दृष्टिकोण में किस किस मकसद के साथ उन्होंने की उसके बारे में तो वो ही बता पाएंगे, मैं इस पर कोई टिप्पणी करना नहीं चाहता।
लेकिन फिर भी आप लोग इस्तीफा मांग रहे हैं। कल सतीश पुनिया जी ने कहा कि इस मामले पर जिस प्रकार से उनका स्टैंड सामने आया।
निश्चित तौर पर विधानसभा के अध्यक्ष हमारे कस्टोडियन है, हमारे संरक्षक है, हम उनकी छत्र छाया में ही विधानसभा की कार्रवाई में उनके संरक्षण में भाग लेते हैं। तो जब संरक्षक पर कोई निशान लगता है तो पीड़ा उनसे संरक्षित होने वाले लोगों के मन में रहती है, इसलिए पुनिया जी ने जो कहा सही कहा।
राठौड़ साहब, मेरा अंतिम प्रश्न है कि वसुंधरा जी पूरे राजनीतिक परिदृश्य से गायब हैं और लोगों की निगाहें, लोग उत्सुक भी हैं कि वसुंधरा राजे कब सामने आएंगी।
वसुंधरा जी हमारी नेता है, उनसे विचार विमर्श होता रहता है और वसुंधरा जी मौका पड़ने पर जब भी जरूरत होगी निश्चित तौर पर हमारी अगुवाई करते हुए आपके साम, सामने आ जाएंगे, वो ऐसी कोई बात नहीं है।
तो क्या आप लोग लगातार कोऑर्डिनेशन बना हुआ है बातचीत?
हाँ, हमारे हमारा हमारे प्रतिपक्ष के नेता और हमारे प्रदेश अध्यक्ष महोदय बात करते रहते हैं उनसे, ऐसी कोई बात नहीं है।
तो ये थे उपनेता प्रतिपक्ष राजेन्द्र राठौड़ जी, जिनका साफ तौर पे कहना था कि सरकार को एक बार बाड़ा खोल के देखना चाहिए तो स्वयं पता लग जाएगा कि पंछी किस जाल में डाल में जाकर बैठते हैं। कैमरा पर्सन हेमंत के साथ मैं Rupesh Mishra, the fact India, Jaipur.